बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam o Alikum. आज blue pan kitchen में बन रहा है kfc से भी ज़्यादा अच्छा fried chicken. जब आप बनाएंगे तो आपको यकीन ही नहीं आएगा कि आपने ये घर पे बनाया है। एक एक स्टेप को अच्छे से बताऊंगी, ध्यान से देखिएगा ताकि आपका चिकन अंदर से जूसी और बाहर से क्रिस्पी बने। बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। साथ ही साथ अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को दबाना मत भूलें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। तो इसके लिए एक किलो चिकन धोकर इसमें वन टेबल स्पून नमक और टू टेबल स्पून सिरका डालकर तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि चिकन की स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाए और जो ब्लड जमा हुआ है वो भी साफ़ हो जाए। चिकन को टेंडर और जूसी बनाने के लिए ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है। पंद्रह मिनट बाद चिकन को अच्छे से वॉश कर लेंगे। अब चिकन की मैरिनेशन कर लेते हैं। टू टेबल स्पून दही के ऐड करेंगे, one teaspoon black pepper, one teaspoon नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून गार्लिक और हाफ़ टी स्पून जिंजर पाउडर। ये तमाम मसाले ऐड कर देंगे। आप फ्रेश जिंजर गार्लिक भी यूज़ कर सकते हैं और स्पाइसेस को भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। टू टेबल स्पून सिरका, टू टेबल स्पून सोया सॉस डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और बेहतरीन रिजल्ट चाहते हैं तो ओवरनाइट के लिए छोड़ दें या कम अज़ कम दो से तीन घंटे तो लाजमी दें ताकि आपका चिकन परफेक्ट बने। अब आ जाती है कोटिंग की बारी। तो इसके लिए आपने खुले बाउल में ज़्यादा सारा मैदा लेना है। इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करने हैं। One teaspoon black pepper, one teaspoon chicken powder, half teaspoon ginger powder और वन टीस्पून गार्लिक पाउडर और वन टेबल स्पून नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब जो चिकन मैरिनेट किया था इसमें से चिकन का एक पीस लेंगे, मैदे में डालकर इसे सॉफ्ट हाथों से प्रेस करते हुए इसके ऊपर कोटिंग करेंगे। यहाँ पर आपने मेरे हाथों की मूवमेंट को ध्यान से देखना है, कैसे आपने चिकन को आराम आराम से हाथों की मदद से प्रेस करते हुए कोटिंग करनी है। अब चिकन को उठाकर झाड़ना है। देखिए क्रम्स बनना शुरू हो गए हैं। अब इसे सादा ठंडे पानी में डिप करें और अच्छे से पानी निकाल कर इसे दोबारा से मैदे में डालकर सॉफ्ट हाथों से प्रेस करते जाना है।
मैदा आपके पास इतना होना चाहिए कि चिकन बाउल के पैंदे को टच ना हो। मैंने यहाँ पे वीडियो स्किप नहीं की ताकि आपको अच्छे से सारा प्रोसेस समझ में आ जाए। अब चिकन को उठाकर फिर से झाड़ना है। ये देखें कितने ज़बरदस्त क्रम्स बने हैं। ऐसे ही हम सारे चिकन को कोटिंग कर लेंगे। अब चलते हैं फ्राइंग की तरफ। तो आपने कढ़ाई में ढेर सारा ऑयल लेना है। जब आपने चिकन को इसमें डालना है तो आपका ऑयल फुल गर्म होना चाहिए। तकरीबन एक मिनट बाद आप आंच को लो कर दें ताकि चिकन अंदर से गल जाए और ऊपर से जले भी नहीं। चिकन को डीप fry करना है। यहाँ पर इसे तकरीबन पंद्रह मिनट लगते हैं दोनों तरफ से fry होने में। कैमरा मैंने बहुत करीब किया है ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तकरीबन सात मिनट हो चुके हैं। चिकन की साइड चेंज कर लेते हैं और आँच को आपने यहाँ पर लो ही रखना है। देखिए कितने अच्छे क्रम्स बने हैं। चिकन तो इसमें से नज़र भी नहीं आ रहा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चिकन fry हो चुका है। इसे निकाल लेंगे और ऐसे ही बाकी का चिकन भी fry कर लेंगे। I hope कि आपको रेसिपी अच्छी से समझ आ गई होगी। अब जल्दी से जाएं, चिकन बनाएं, इंजॉय करें और kfc को बाय बाय कह दें। दुआओं में याद रखें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।